हलो गाइज, वेलकम टू दा चैनल, आज हम इस वीडिये में बात करेंगे नीट पीजी 2023 की तो गाइज इस वीडिये में आपन बात करेंगे टोटल MDMS सीट्स की, टोटल क्लिनिकल सीट्स की और साथ ही टोटल MDMS सीट्स टोटल गोवर्मेंट एंड प्राइवेट सीट्स एंड क्लिनिकल सीट्स कितनी है एंड ब्रांच वाइज टोटल नमबर ओप सीट्स यह हम इस फ्यूडियो में डिस्कस करेंगे तो आईए सबसे पहले हम बात करते हैं टोटल एमडी एमऐस सीट्स की consecutive तो हम टोटल मडी ममफ सीट्स की बात करें तो मैं आप को यहां पर सबसे पहले ब्रांच वाइज डिस्ट्विशन बताता हूं जिसमें हम बात करेंगे ब्रांच PG सीट्स है तो सबसे पहले हम बात करेंगे ब्रांच रेडियो डाइगनोसिस की तो यहाँ पर टोटल PG सीट से 257 अगर हम बात करें नेक्स डर्मा की तो डर्मा के लिए आपको टोटल सीट से 1291 पीडिया की बात करें अपन तो पीडिया की है टोटल सीट्स 3180 नेक्स अगर हम बात करें TB and chest तो यहाँ पर आपको टोटल 955 सीट्स देन हम बात करें orthopedics की तो ओर्थो में आपको टोटल 2630 सीट्स देखने को मिलेगी अगर हम बात करें जनरल सरजरी तो यहाँ पर आपको 42900 सीट्स देन हम बात करें nuclear medicine की तो आपको तो टोटल नमर उप सीट्स मिलेंगी 65 देन हम नेक्स अगर बात करेंगे psychiatry की तो आपको 1260 सीट्स यहाँ पर counseling में मिलेंगी जिसके अंदर यह टोटल यह जो भी सीट्स है जितने भी नमबर दिया है यह सभी government प्लस प्राइवेट दोनों को मिला कर यह जो वेल्यू है यह आपको दोनों को मिलाने के बाद भी बता रहा हूं ठीक है radio therapy की बात करें नेक्स्ट तो आपको total 459 सीट्स मिलेंगी देन कर फेथोलोजी की बात करें कई एह ऑफ पैफोलोजी में आपको total 2555 सीट्स मिलेंगी तो ऐसे अगर हम बात करें तो overall total number of सीट्स है total number of सीट्स overall 34970 तो यह आपको एक बार देख सकते हो फिर से मैंने बताया आपको से पहले ब्रांच वाज डिस्ट्रिविशन जिसमें टोटल रेडियोलोजी की बात की डर्मा की बात की सब्जेक्ट वाज अपने बात की है और अगर अब मैं नेक्स आपको बताने जा रहा हूं जिसमें अपन हम बात करेंगे टोटल टोटल एमडी सीट्थ तो गईस टोटल एमडी सीट्स है 29400 कि टोटल एमडी सीट्स जिसके अंदर गोड्मेनट एंड्टर की बात करेंगे तो टोटल MS seats में 15,110 seats then total diploma seats diploma seats की बात करें तो 7,8,9 seats आपको total मिलने वाली है then total NBE diploma seats total NBE diploma seats की बात करें यहाँ पे तो 1015 seats आपको यहाँ पे counseling में मिलने वाली है total DNB seats की बात करें total DNB seats यहाँ पे 4590 4590 total DNB seats आपको मिलने वाली है अगर हम total overall total करके हैं आपको total बताऊं जिसके अंदर आपको total MD plus MS plus diploma यह आपको total final value आपको आएगी total 45299 आपको पूरी counseling में मिलने वाली है next अगर हम बात करें तो मैं आपको यहाँ पे government seats and private seats का बताऊंगा distribution branch wise तो अगर हम बात करें सबसे पहले radio diagnosis की तो यहाँ पे government seats और यहाँ पे private की हम बात करेंगे तो government seats की बात करें radio diagnosis में तो 10041 यह 1041 seats है और अगर हम private की बात करें तो 1216 second branch की बात करें हम डर्मा की तो डर्मा में government seat से 606 और private seat से 2090 then हम बात करेंगे general medicine की तो general medicine में 2693 में government seats और 2022 में है private seats okay guys next हम बात करेंगे PDI की तो PDI में आप देख सकते हो 1880 seats है government और साथ में ही यहां पे exact इतनी ही आपको private seats देखने को मिलेंगे then TB and chest जो की pulmonology के अंडर आप मान सकते हो इसकी total seats है 495 में government seats है और साथ में ही 460 private seats है then ortho की बात करेंगे तो ortho में आपको मिलेंगी तेरा सो पचास seats government and बारा सो पिच्चान में private seats आपको देखने को मिलेंगे in ortho branch then OBG की बात करेंगे आपन तो OBG में आपको 290 government seats मिलेंगी साथ ही आपको अठारा सो seats आपको private देखने को मिलेंगी then general surgery के बात करेंगे तो general surgery में आपको 2513 seats मिलेंगी साथ ही आपको private में मिलेंगे 1783 seats 1780 से आप मान सकते हो next अगर हम बात करें general surgery के बाद में अगर psychiatric की बात करें तो psychiatry में आपको total number of seats मिलने वाली है 745 वही आपको private मिलने वाली है 5011 और anesthesia के बात करें तो anesthesia में total government seats 2650 और total private seats 1750 next अगर हम बात करें ओप्ता की तो ओप्ता में total 1150 government seats साथ ही 680 private seats आपको देखने को मिलेगी और अगर हम next बात करेंगे ENT की तो ENT में आपको मिलने वाली है 770 seats और यह government seats 770 साथ ही अगर हम private seats की बात करें तो 550 आपको ENT में मिलने वाली है रेडियो थेरेपी की बात करें यहां पर तो रेडियो थेरेपी में आपको 370 government seats और साथ में ही 90 seats आपको private देखने को मिलने वाली है इस वीडियो में हमने बात की है यहां पर सब्जेक्ट वाइज यह जो मैंने दिखाया है यहां पर आपको यह था सब्जेक्ट वाइज डिस्ट्रिबिशन ओप टोटल नंबर ओप शीट इन गोर्मेंट एंड प्राइवेट मेडिकल को लेजेज और हमने जो इस्टार्ट म बात की ती यहां पर टोटल नंबर ओप सीट फोर ओंली पीजी सीट डेशिस में ब्रांच वाइज डिस्ट्रिबिशन देखा था ओंली टोटल नंबर ओप इसीट इसके अंदर गोर्मेंट और प्राइवेट दोनों को हमने इंक्लीड किया था गोर्मेंट एज प्राइवे और प्राइवेट को भी यहां पर अलग अलग टिप्रेंस यहां पर आपको बताया है तो गाइज ऐसे ही लेटेस वीडियो रिगार्डिंग नीट पीजी 2023 के देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ऐसे ही वीडियो आपको आगे देखने को में लेंगे जिसमें हम नीट पीजी काउंसलिंग के रिगार्डिंग टिप्स भी आपको इस चैनल पर दिये जाएंगे थैंक्यू बेरी मस्ट गाइज